ॐ श्री परमात्मने नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। ॐ श्री ऋषिभ्यो नमः। सर्वेभ्यो नमो नमः। देववाणी संस्कृतम् ई गुरुकुलं प्रति भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। मित्राणि, अद्य वयं रचनानुवादकौमुद्याः सप्तदशस्य अभ्यासस्य द्वितीयं खण्डं पठिष्यामः। गृहकार्यं। समीचीनं। गतकक्षायाम् अस्माभिः तत्र शब्दकोशः पठितः, केचित् नियमाः आसन्, तेपि पठिताः। सप्तमी विभक्तिसम्बन्धिनः नियमाः आसन्। समीचीनम्। आगच्छन्तु, इदानीं गृह अभ्यासं पठामः। अस्तु, आइएगा, अब हम अभ्यास कार्य पढ़ते हैं। उदाहरण वाक्य एक, वह बालक से स्नेह करता है। सः बालके स्निह्यति। तो ये बताया था नियम कि स्नेह आदि के साथ में सप्तमी होती है, तो बालके में सप्तमी हो गई है। दो, तस्य मम पुत्रे स्नेहः वर्तते। उसका मेरे पुत्र में स्नेह है। सरल है, स्नेह, तो पुत्र में सप्तमी हो गई। तीन, अस्माकं धर्मेभिलाषः वर्तताम। तो हमारी धर्म में अभिलाषा हो, वर्तता मीन्स हो। चार, नृपः प्रजासु आद्रियते। राजा है वह प्रजा में आदर को पाता है। पांच, धर्मे रति वर्तताम। धर्म में रति माने मन लगाए, धर्म में लगा रहे, तो रति आदि के साथ योग में सप्तमी होती है, तो धर्मे में सप्तमी हो गई है। छह, सत्ये मम श्रद्धा निष्ठा विश्वासः वा वर्तते। सत्य में मेरी श्रद्धा, निष्ठा, विश्वास अथवा विश्वास है, किसी भी शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। तो सत्य में, तो सत्य में सप्तमी हो गई है।
सात, जनकः पुत्रे विश्वसिति। जो पिता है वो पुत्र पर विश्वास करता है। तो ये बतलाया था आपको कि विश्वस धातु के योग में जिस पर विश्वास किया जाता है, उसमें सप्तमी विभक्ति होती है। आठ, कार्ये कृते सती अहम वनमागच्छम। कार्य के करने पर मैं वन को आया। तो यस्य च भावेन भाव लक्षणम जो नियम था वो यहाँ पर घटित हो रहा है। ये कौन सा वाच्य है? कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में क्या बताया था? कर्म में सप्तमी और कृदंत में सप्तमी होती है और कर्ता में तृतीया होती है। तो यहाँ कर्ता साइलेंट है, कर्तृवाची शब्द का प्रयोग नहीं है, इसलिए यहाँ पर तृतीया की कोई बात नहीं है। कर्म में सप्तमी हो गई, कार्य कृते और कृदंत है कृते, उसमें सप्तमी हो गई। ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। और सती सती ये भी सप्तमंत है, माने कार्य के करने पर पर के लिए सती लगा दिया है। तो सती ये सप्तमी का रूप है, सत का सती बनता है। अहम वनम आगच्छम, ये सामान्य है। तो दो क्रियाएँ हैं, कार्य करना और दूसरा वन को जाना। पहली कौन सी क्रिया हो रही है? कार्य को करना। दूसरी कौन सी क्रिया हो रही है? वन को जाना। तो पूर्व वाली क्रिया को कहने वाला कृदंत और कर्म में सप्तमी हो गई है, कार्य कृते। ठीक है, सरल है, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। नौ, भोजने कृते सती सह विद्यालयमगच्छत। भोजन के कर लेने के बाद वह विद्यालय को गया। तो यहाँ पर भी वही चीज है, तो ये भी कर्मवाच्य है। भोजने कृते, भोजन कर्म है और करता है साइलेंट। दश, रामः तस्याम कन्यायाम अनुरक्तः अस्ति। राम उस कन्या में लगा हुआ है, उससे प्रेम करता है। ग्यारह, कृष्णः शास्त्रेषु निपुणः कुशलः प्रवीणः वा अस्ति। जो कृष्ण है वो शास्त्रों में निपुण है अथवा कुशल है अथवा प्रवीण है, बात एक ही है। तो सप्तमी हो गई कुशल निपुण आदि शब्दों के योग में। बारह, अहम कार्ये लग्नः युक्तः आसक्तः वास्मि। मैं कार्य में लग्न हूं अथवा युक्त हूं अथवा लगा हुआ हूं, एक ही बात है। तो यहां पर भी कार्ये सप्तमी हो गई।
तेरह, सेनापति मृगे शरान मुंचति क्षिपति अस्यति वा। सेनापति है वो मृग पर बाणों को फेंकता है तो कोई भी धातु प्रयोग कर सकते हैं, मुंचति अथवा क्षिपति अथवा अस्यति। तो जिस पर फेंका जाता है उसमें सप्तमी हो गई तो मृग पर फेंक रहा है तो मृग में सप्तमी विभक्ति हो गई। चौदह, छात्र गुरुम सेवताम, छात्र गुरु की सेवा करे, विद्याम लभताम, विद्या को प्राप्त करे, दुखम सहताम, दुख को सहे, ज्ञानेन वर्धताम मोदताम च, और ज्ञान से बढ़े और प्रसन्न रहे। <laughs> पंद्रह, त्वम मोदस्व अहम शिक्षई, माने तू प्रसन्न हो और मैं पढ़ूं। <laughs> तुम प्रसन्न हो और मैं पढ़ूं। तो ये लोट लकार का प्रयोग दिखा दिया है इन वाक्यों में। तो गत अभ्यास में जितने भी नियम थे वो सारे इन उदाहरण वाक्यों में घटा करके दिखला दिए हैं, कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए। अब अब गृह कार्य दिया जाता है आपको, संस्कृत बनाओ, ये बीस वाक्य हैं, इनको आपको बनाना है। नंबर तीन, अशुद्ध वाक्य शुद्ध वाक्य। एक, मम भोजनम कृते सती, गलत। क्या होगा सही? मया भोजने कृते सती। तो यहां पर क्या है, ये गलत लिख दिया है, मई ये गलत है, क्या होगा? मया। प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहां मया कर लेना है आपको, क्योंकि ये कर्मवाच्य है। भोजन एक कृते, भोजन में सप्तमी कर दी तो कर्मवाच्य हो गया। कर्मवाच्य में नियम बताया था इन्होंने, जो सतहत्तरवां नियम था कि कर्ता में तृतीया होती है, कर्म में सप्तमी और कृदंत में सप्तमी। तो यहाँ कृदंत में और कर्म में सप्तमी हो रही है, तो कर्ता में सप्तमी कहाँ से हो जाएगी? तृतीया होगी। तो वो मया लिखने की जगह मई लिख गया है, गलत। ठीक है, उसको सही करना है, मया ऐसे करना है आपको, मया। ठीक है ना, ये मई गलत है, इसमें ये गलत है। ठीक है, आइएगा नंबर दो, पुत्रस्य शयनम कृते सती, गलत। सही क्या होगा? पुत्रेण शयने कृते सती। देखिएगा यहां पर सही कर दिया, पुत्रेण में तृतीया कर दी तो, और कर्म वाच्य है इसलिए कर्म में और कृदंत में सप्तमी हो गई है।
नंबर तीन, नृपेण मृगेशु शराह अक्षिपत गलत। सही क्या होगा? नृपः मृगेशु शरान अक्षिपत, माने राजा ने मृगों पर बाणों को फेंका। ठीक है, आइएगा नंबर चार, अभ्यास क में नंबर दो लिख रहे हैं ख। ऊपर जो वाक्य बनाने के लिए दिए हमने आपको, उसमें जो ख विभाग है उसको आपको बहुवचन में बनाना है। तेरह से लेकर के बीस तक आठ वाक्य हैं। आगे ख, अस्मद शब्द के पूरे रूप लिखो। अस्मद शब्द के रूप लिखने हैं और उनको चेक भी करना है स्वयं। सप्तमी किन स्थानों पर होती है सोदाहरण लिखो। ये अब आपको लिखना है स्वयं, हम चेक नहीं कराएंगे, स्वयं अपने विवेक से लिखिएगा। सप्तमी के दो अभ्यास आए हैं तो सब नियमों का एक एक उदाहरण अपनी कॉपी पर लिखिएगा, चेक कीजिएगा। और अधिक हो सकता है तो कमेंट में लिख दीजिएगा आप हमें, तो हम वहाँ पर कोई गलती होगी तो हम आपको वहाँ करेक्शन कर देंगे। घ, लोट आत्मने पद के संक्षिप्त रूप बताओ। तो ये आपको बताने लिखने हैं। नंबर पांच, वाक्य बनाओ। ये शब्द दिए जा रहे हैं, इनके वाक्य बनाने हैं, फिर हम आगे आपकी सहायता करेंगे मिलान कराने में थोड़ी सी। नंबर छह, संधि करो। संधि कीजिएगा, मिलान कराएंगे आगे। संधि विच्छेद करो, इनका भी मिलान कराएंगे। अब है नंबर आठ, शुद्ध करो। ये जो गलत दिए हैं आपको वाक्य, इनको शुद्ध करना है, इनका भी हम मिलान कराएंगे। तो मित्रों, ये सत्रहवां अभ्यास का गृह कार्य पूर्ण हुआ। आगे इसका हम कार्य आपका मिलान करा देंगे, उसके बाद आपकी परीक्षा होगी। पूरे की तैयारी करनी है अच्छी प्रकार से। हम आपको पेपर बहुत ही अच्छा बना करके देंगे, बहुत ही सुंदर प्रश्न पत्र बना करके देंगे, फिर उसका आपको उत्तर पत्र भी दे देंगे। ठीक है, इस कक्षा को यहीं विराम देते हैं। अस्तु, सर्वेभ्यो नमो नमः।